दोस्तों, आंत में सूजन होना कोई छोटी मोटी बीमारी नहीं होती, बल्कि इस बीमारी के कारण से कई तरह की परेशानियों का सामना करना भी पड़ सकता है। साथ ही काफ़ी अधिक जलन, दस्त, पेट में दर्द, वजन का घटना आदि तरह की परेशानियां देखने को मिल जाती है। तो ऐसे में क्या करें कि आंत का सूजन न हो, या फिर कह सकते हैं कि aant ke Sujan ka ilaj क्या है, इसका सरल रूप में इलाज कैसे किया जा सकता है, तो सब कुछ बताएंगे। मगर उससे पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। दोस्तों, आंत में सूजन होने पर आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए, क्योंकि डॉक्टर आपका सही तरह से इलाज कर सकता है। वैसे आपको बता दें कि आंत के सूजन को दूर करने के लिए कुछ इस तरह के तरीकों का उपयोग कर सकते हैं। नंबर वन, पानी। अगर आपको आंत में सूजन की समस्या है तो आपको बता दें कि अगर आप पानी का सेवन सही तरह से करते हैं तो यह दवा के रूप में काम करता है। आपको बता दें कि आंत में सूजन होता है उसका मुख्य कारण और कुछ नहीं बल्कि पानी की कमी ही माना जाता है, जो कि बार-बार दस्त लगने के कारण से कम हो जाता है। तो ऐसे में आपको पानी का सेवन अधिक से अधिक करना चाहिए, आपको आंत का सूजन दूर करने में फायदा देखने को मिलेगा। नंबर टू, संतरे का जूस और दूध। अगर आप संतरे का जूस और दूध का सेवन करते हैं तो आपको बता दें कि यह एक दवा के रूप में कार्य करता हुआ आपके आंत के सूजन को कम कर देगा। दरअसल इसमें विटामिन डी होता है, जो कि आंत के सूजन के लिए काफी अधिक फायदेमंद होता है। नंबर थ्री, ग्रीन टी। आपको बता दें कि बाबा रामदेव का कहना है कि अगर आप ग्रीन टी का उपयोग करते हैं तो आंत का सूजन दूर किया जा सकता है। दरअसल ग्रीन टी एक तरह की औषधीय दवा के रूप में काम करेगा, क्योंकि इसमें कई तरह के औषधीय गुणों का मेल होता है, जो कि आपकी आंत की सूजन को दूर कर देगा। नंबर फोर, मछली। आपको आंत के सूजन से बचने के लिए मछली का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसमें प्रोटीन की भारी मात्रा होती है और प्रोटीन आंत की सूजन में उपयोगी होता है। नंबर फाइव, अंडा। दोस्तों, आपको पता होगा कि अंडे के अंदर कई सारे प्रोटीन देखने को मिल जाते हैं और प्रोटीन वाला भोजन अगर आप आंत के सूजन में खाओगे तो आंत का सूजन कम होता चला जाएगा। नंबर सिक्स, चिकन। दोस्तों, चिकन के अंदर खूब सारा प्रोटीन पाया जाता है, जिसके कारण से आंत के सूजन में चिकन का प्रयोग करने के कारण से आंत का सूजन दूर हो सकता है। नंबर सेवन, मूंगफली। आपको बता दें कि सूजन से बचने के लिए मूंगफली का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसमें प्रोटीन की भारी मात्रा होती है और प्रोटीन आंत के सूजन में काफी अधिक उपयोगी होता है, क्योंकि इससे आंत का सूजन जो होता है वह दूर हो जाता है। नंबर एट, नारियल का तेल। दोस्तों, अगर आंत में सूजन है तो आपको नारियल का तेल का सेवन करना चाहिए, क्योंकि इसमें प्रोटीन काफी अधिक मात्रा में पाया जाता है, जो कि आपके आंत के सूजन को कम करता चला जाएगा और एक ऐसा समय आएगा कि आंत का सूजन पूरी तरह से गायब हो जाएगा।
इसके अलावा अगर आंत के सूजन की बात करें तो इसके लिए अनेक तरह की दवा का उपयोग किया जा सकता है, जो कि आपको मार्केट के अंदर आसानी से मिल जाएगी। नंबर वन, मेसालाइमान। इस दवा का उपयोग आंत के सूजन को दूर करने के लिए किया जाता है। आंत में सूजन किसी विशेष रसायन के स्राव के कारण से होता है और यह दवा उन रसायनों के स्राव को रोक देता है, जिसके कारण से आंत में जो सूजन होता है वह नहीं होगा और आंत का सूजन धीरे धीरे कम होता चला जाएगा। नंबर टू, ओल्सराइजाइन। बड़ी आंत में होने वाली बीमारी ओल्सरेटिव कोलाइटिस को दूर करने के लिए अगर आप ओल्सलालाइजिन का उपयोग करेंगे तो यह आंत में सूजन को कम कर देगा। नंबर थ्री, सल्फासालजीन। दोस्तों सल्फासालजीन दोस्तों सल्फासालजीन दवा का उपयोग आंत के सूजन को कम करने के लिए किया जाता है। नंबर फोर, बालसालाजिड। दोस्तों बालसालाजिड एक ऐसी दवा है जो कि आंत के सूजन को पूरी तरह से कम कर सकता है। अगर आप इस दवा का उपयोग करते हैं आपके आंत का सूजन कम हो जाएगा। मगर किसी भी तरह की दवा का उपयोग करने से पहले आपको डॉक्टर के पास जाना चाहिए और डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए, क्योंकि दवाओं के कई तरह के साइड इफेक्ट हो सकते हैं जिसके कारण से आपको परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। तो इस तरह से दोस्तों आंत के सूजन को कम करने के लिए कुछ ऐसी दवा होती है और कुछ ऐसा इलाज होता है जिनका उपयोग अगर आप करते हैं तो आपकी आंत का सूजन पूरी तरह से गायब हो सकता है। अगर दोस्तों वीडियो जरा सा भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें।